भारत में माइनॉरिटी कौन है यह संविधान में कहीं नहीं लिखा हुआ है। कौन माइनॉरिटी है किसी कानून में नहीं लिखा हुआ। एक परसेंट वाला माइनॉरिटी कि दो परसेंट वाला माइनॉरिटी कहीं नहीं लिखा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट 2002 में कह चुका है कि राष्ट्रीय स्तर पर कोई माइनॉरिटी मेजॉरिटी नहीं होगा। टीएमए पाई केस उसको बोलते हैं। ग्यारह जजों की बेंच ने बोला था 2002 में, राष्ट्रीय स्तर पे तो कोई माइनॉरिटी मेजॉरिटी का कॉन्सेप्ट हो ही नहीं सकता। अगर हो भी सकता है तो स्टेट लेवल पे ही हो सकता है। 2005 में सुप्रीम कोर्ट के एक और जजमेंट है, बाल पाटिल केस कहते हैं। बाल पाटिल केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, जितने जल्दी हो सके धार्मिक जो रिलीजियस माइनॉरिटी वाला कॉन्सेप्ट है इसको खत्म करिए, क्योंकि उन्नीस में इसी रिलीजियस बेसिस पे ही डिवीजन हो चुका है। इसलिए दोबारा फिर से आप रिलीजियस बेसिस पे कोई काम मत करिए, इसको खत्म करिए। 2005 की बात है। 2007 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बोला है कि Muslims are not minority in Uttar Pradesh. Google कर लेना आप लोग। मैं जितनी बातें कह रहा हूं, मेरे जाने के बाद आप लोग दो तीन चार दिन सब गूगल करना, सब आपको डिटेल मिलेगा, सब अवेलेबल है। 2007 में जस्टिस शंभूनाथ श्रीवास्तव की बेंच ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में, इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज थे वो, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बोला कि भाई किसी जिले में 35 परसेंट, किसी जिले में 40 परसेंट, किसी जिले में 20 परसेंट, ये माइनॉरिटी नहीं हो सकते, क्योंकि भारत में जिसको 30 परसेंट वोट मिलती है वो सांसद विधायक बन जाता है। 30 परसेंट वोट पाने वाली पार्टियां सरकार बना लेती हैं। तो 30 पर किसी भी संसदीय एरिया में, पार्लियामेंट्री एरिया में या विधानसभा के एरिया में जिसको 30 परसेंट वोट मिलती है वो विधायक बन जाता है, जिसको 30 परसेंट वोट मिलती है सांसद बन जाता है। तो जब 30 परसेंट वोट पाने वाला सांसद बन गया तो उस उस लोकसभा में 30 परसेंट कम्युनिटी माइनॉरिटी कैसे हो गई? सीधी सी बात है। मैंने इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया। मैंने कहा पहले आप माइनॉरिटी को डिफाइन करिए, कौन है माइनॉरिटी। या तो ये माइनॉरिटी मेजॉरिटी का कॉन्सेप्ट ही खत्म करिए, और वास्तव में खत्म ही होना चाहिए। जब भारत में कह दिया कि सबको इक्वल राइट है, इक्वल रिलीजियस राइट है, इक्वल जॉब की राइट है, हर जगह इक्वल राइट दे दिया, तो ये माइनॉरिटी मेजॉरिटी के नाम पे माइनॉरिटी कमीशन, माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्ट्री क्यों चल रही है? कांग्रेस की सरकार ने, नरसिम्हा राव की सरकार ने तीन बड़े घटिया कानून बनाए थे।
1991 में उन्होंने प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट बनाया और प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट बना के बोला कि अयोध्या के अलावा और कोई मामला कोर्ट में जा ही नहीं सकता। काशी का मामला, मथुरा का मामला, कोई कोर्ट में नहीं जाएगा। मैंने उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को। अभी तीन जजों को रेफर हो, पहले दो जज सुन रहे थे, अभी तीन को रेफर हो गया है। अभी शायद चार जुलाई या ग्यारह जुलाई को सुनवाई है। पद्धति भारतीय परंपरा, भारतीय ज्ञान विज्ञान को आगे नहीं बढ़ा रही है। आज की शिक्षा पद्धति डॉक्टर इंजीनियर तो बना रही है, अच्छा डॉक्टर इंजीनियर, ईमानदार डॉक्टर इंजीनियर नहीं बना रही है। आज की शिक्षा पद्धति डॉक्टर ऐसे भी बना रही है जो बाद में किडनी बेचते हैं, ऐसे हवलदार बना रही है जो जबरदस्ती चालान काट रहा है, ऐसे थानेदार बना रहे हैं जो खुद ही लूट रहे हैं। आज के अखबार में सोना चांदी लूट लिया, एसएचओ पकड़ा गया यूपी में, खुद ही डकैती डाल दिया। कौन कहे डकैतियों को रोकने, खुद ही डकैती डाल दिया। संविधान का आर्टिकल 348 कहता है तीन भाषा आप पढ़ाइए, ये सरकार की ड्यूटी है। 351 कहता है हिंदी संस्कृत जरूर पढ़ाइए। तो यानी गुजरात में आपको तीन भाषा पढ़ाना है तो हिंदी संस्कृत तो पढ़ाना ही पढ़ाना है, तीसरी आप गुजराती पढ़ाते ही हैं यहां पे। रामचरितमानस हिंदी में है कि नहीं? अगर रामचरितमानस को हिंदी की प्राइवेट किताब लगाने की बजाय प्राइमरी में रामचरितमानस को लगा दिया जाए तो बच्चा हिंदी भी सीखेगा, भगवान राम के आदर्श को भी सीखेगा, रावण ने क्या गलत किया उसको भी समझेगा, दशरथ जी ने क्या किया उसको भी समझेगा, भारत की संस्कृति को भी समझेगा, भारतीय परंपरा को भी समझेगा, भारतीय ज्ञान विज्ञान को भी समझेगा, हिंदी का व्याकरण भी समझ लेगा। उस रामचरितमानस में व्याकरण भी है, लिटरेचर भी है, सब कुछ है उसमें। तो प्राइवेट किताब क्यों लगा रहे? दूसरा, आर्टिकल 351 कहता है कि आप संस्कृत पढ़ाओ, पढ़ाया भी जा गया होगा, आप सबने संस्कृत पढ़ा होगा, किसी ने छठवीं में पढ़ा होगा, किसी ने आठवीं में पढ़ा होगा। मैं कह रहा हूं संस्कृत में प्राइवेट किताब क्यों पढ़ा रहे? हमारे वेद किसमें, हमारे उपनिषद किसमें? वेद उपनिषद पढ़ाइए, बच्चा संस्कृत भाषा भी सीखेगा, मन पे कैसे नियंत्रण करते हैं, बुद्धि पे कैसे नियंत्रण करते हैं, माता के साथ कैसे व्यवहार करते हैं, पिता के साथ कैसे व्यवहार करते हैं, भाई के साथ कैसे रहते हैं, बहन के साथ कैसे रहते हैं, वो भी सीखेगा। तो भारतीय जीवन पद्धति सीखेगा, भारतीय ज्ञान विज्ञान को सीखेगा, भारतीय परंपरा को सीखेगा, खानपान सीखेगा, मन भी उसका स्वस्थ रहेगा, शरीर भी उसका स्वस्थ रहेगा, योग प्राणायाम के बारे में भी सीखेगा और संस्कृत भाषा भी सीख लेगा। तो प्राइवेट किताब क्यों चला रहे? बाद में अंग्रेजी पढ़ाते हैं, भगवत गीता अंग्रेजी में है कि नहीं?
भगवत गीता इस्कॉन वाले अंग्रेजी में छापे हुए, पूरे दुनिया में इस्कॉन में भगवत गीता बढ़ती है। आप भगवत गीता को कोर्स में लगा दीजिए, बच्चा इंग्लिश लिटरेचर भी सीख लेगा। भाई प्राइवेट किताब पढ़ते किस लिए है? इंग्लिश भाषा सीखने के लिए ना। तो भगवत गीता इंग्लिश में है तो कम से कम वो कृष्ण के उपदेश भी सीखेगा, बाकी और जो डायलॉग हुए हैं उनको भी सीखेगा। भगवत गीता हमें कैसे सिखाती है, कैसे रहना है, कर्म योग क्या है, राजयोग क्या है, ज्ञान योग क्या है, उसको भी सीखेगा। तो अगर हम चाहें इस राइट टू एजुकेशन को राइट टू इक्वल एजुकेशन बना दें, संविधान की भावना के अनुसार तीन भाषा लागू कर दें और संस्कृत में वेद उपनिषद लगा दें, हिंदी में रामचरितमानस लगा दें और आपका इंग्लिश में भगवत गीता लगा दें, तो जब तक बच्चा दसवीं पास होके निकलेगा, यानी पंद्रह या सोलह साल का होगा, तो उसको बेसिक योग विज्ञान, जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान के साथ साथ भारतीय परंपरा, भारतीय ज्ञान विज्ञान का भी अध्ययन हो जाएगा। इसको कोई रोक नहीं लेगा। लेकिन हो नहीं इसलिए रहा है कि बहुत सारे लोगों को सेकुलरिज्म का कीड़ा काट रखा है। वो सेकुलरिज्म का कीड़ा ठीक करना पड़ेगा और सेकुलरिज्म का कीड़ा ठीक करने का वही रास्ता है। सड़क पे आइए, सेकुलरिज्म का कीड़ा अपने आप भाग जाएगा। सड़क पे नहीं आएंगे, सेकुलरिज्म का वायरस घूमता रहेगा। जो सबसे बड़ी बात यह है, खासतौर पे आईसीएसई बोर्ड में आज भी यह सिखाया जा रहा है कि रामायण और महाभारत तो एक काल्पनिक कहानियां हैं। क्या ऐसे आईसीएसई बोर्ड को भारत में परमिशन होनी चाहिए क्या? क्या किसी भी स्कूल को यह परमिशन होनी चाहिए जो यह बताए कि रामायण और महाभारत एक कल्पना है? लेकिन चल रहा है। मैंने कहा ना, कानून, कानून इसका समाधान है। कुछ लोग कहते हैं कि समाज बदलता है तो सिस्टम बदलता है। मैं इसका उल्टा सोचता हूं। मेरा यह मानना है सिस्टम बदलता है, समाज बदल जाता है। वही व्यक्ति ट्रेन में चलता अलग बिहेवियर करता है, मेट्रो में चलता अलग बिहेवियर करता है, फ्लाइट में चलता अलग बिहेवियर करता है। वही व्यक्ति राजकोट में अलग बिहेवियर करता है, अमेरिका में जाकर अलग बिहेवियर करता है। व्यक्ति वही है, सिस्टम बदलेगा समाज बदल जाएगा, सिस्टम बदलेगा व्यवहार बदल जाएगा। इसलिए आप सब लोग भारत में समान शिक्षा की मांग करिए। और मेरा यह मानना है समान नागरिक संहिता से सौ गुना ज्यादा जरूरी है समान शिक्षा, क्योंकि समान शिक्षा होगी, सब एक जैसी किताब पढ़ेंगे, नफरत की चीजें नहीं पढ़ाई जाएंगी, एक दूसरे के खिलाफ घृणा नहीं, जो घृणा फैलाने वाले स्कूल हैं जब घृणा बंद होगी तो वास्तव में इस देश में सर्वधर्म समभाव आएगा। हमारे देश की परंपरा जो रही है वो तो पढ़ाया नहीं जा रहा है।
हमारे देश की परंपरा रही क्या? इक्वालिटी हमारे देश की परंपरा नहीं रही। दुनिया में तीन तरीके की सोच है। एक सोच है जो भारत की सोच है, नारी तू नारायणी, गृहिणी। गृहिणी का मतलब पूरा घर जिसका ऋणी हो उसको क्या कहते हैं? तो घर के, घर में जो सबसे बड़ा जो पिताजी है उसके लिए उस पूरा परिवार उनका ऋणी नहीं होता। किसका ऋणी होता है? माता का। यह हमारी परंपरा रही। हमारे देश में राजकुमारों का नाम राज्यों पे नहीं था, राजकुमारियों का नाम राज्यों पे था। गंधार की राजकुमारी गंधारी, पांचाल की राजकुमारी पांचाली, कौशल की राजकुमारी कौशल्या, सौमित्र की राजकुमारी सुमित्रा। यह हमारी परंपरा रही। तो हमारे देश में महिला पुरुष को बराबर नहीं मानते थे। यह वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है। हमारे देश में नर तू नारायण नहीं कहा गया, नारी तू नारायण। हमारे देश में नवरात्रि में नौ कन्याओं को पूजा जाता है। कोई ऐसा त्योहार बताइए जहां बच्चों को पूजा जाता हो, लड़कों को पूजा जाता हो, कन्या पूजन होता है। हमारे देश में कॉन्सेप्ट ही नहीं था। ये वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है, अमेरिकन, यूरोपियन, जहां वो हम कहते हैं नहीं नहीं महिला ऊपर है, पुरुष यहां पे, अलग अलग है, हम मतलब कंपेयर करते ही नहीं है। वो कहते हैं वो कंपेयर करते नहीं, नहीं बराबर है। एक और भी सोच है, नहीं नहीं महिला तो स्लेव है। देख ही रहे सीरिया उरिया में आप देख ही रहे, देख ही रहे। तो जब भारत का स्कूल भारतीय सोच को नहीं बढ़ा रहा है, भारत के 80% स्कूल अमेरिका की इक्वालिटी वाले सोच को बढ़ा रहे हैं और 20% स्कूल सीरिया वाली सोच को आगे बढ़ा रहे हैं, तो कहां से भारतीय परंपरा मजबूत होगी? कितने गिने चुने गुरुकुल। और भारतीय शिक्षा का प्रचार प्रसार करना केवल मंदिरों का काम नहीं, कुछ संस्थाओं का काम नहीं, ये सरकार की ड्यूटी है भैया। 75 लाख करोड़ रुपए तुम्हें जनता ने दे दी, ये बात खत्म हो गई। तुम बनाओ, तुम समाज को बचाओ, तुम भारतीय संस्कृति के अनुसार कानून बनाओ। मुझे कितनी बार आप कॉमन सिविल कोड के लिए सड़क पर उतरे? चलो मैं एक डेट देने वाला हूं, आठ कॉमन सिविल कोड लाने के पहले करीब 10 कानूनों को खत्म करना पड़ेगा और उन्हें अंग्रेजों ने बनाया था। अठारह का शरीयत एक्ट बदलना पड़ेगा, इंडियन पारसी एक्ट बदल खत्म करना पड़ेगा, Indian Christian act, Christian act खत्म करना पड़ेगा, शरीयत एक्ट, कैसे 10 कानून है। इस बार 8 अगस्त को हम लोग अंग्रेजी कानून जलाएंगे पूरे देश भर में। तैयार हैं आप लोग?
आठ अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन की वर्षगांठ है। तो को आप सब लोग छोटे छोटे टुकड़े में इकट्ठे हुई दस दस बीस बीस अपने अपनी उसमें। कोई एक अंग्रेजी कानून की प्रिंट आउट निकालिए, उस दिन पूरे देश में अंग्रेजी कानूनों को हम जलाएँगे। आठ अगस्त को इसलिए जलाएँगे, आठ अगस्त के दिन भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था। तो भारत छोड़ो आंदोलन की वर्षगांठ है आठ अगस्त को। अंग्रेज तो भारत छोड़ गए, लेकिन अपना कानून यहीं छोड़ गए। तो वो जो कानून छोड़ के गए हैं, करीब ढाई सौ कानून है, उन कानूनों को हम जलाएँगे। हम दिल्ली में जलाएँगे, आप लोग अब यहाँ राजकोट में जलाना। और भगवान ने चाहा तो इसी वर्ष ऐसा मुझे फीलिंग आ रही है, कोई मुझे जानकारी नहीं, ऐसी फीलिंग आ रही है कि common civil code population control law इसी साल बनेगा। आज ये मेरा पैंसठवां कार्यक्रम है इस साल का। जनवरी में मैंने एक भी छुट्टी अपने घर में नहीं बिताई है, एक भी छुट्टी। अब तक मैं पैंसठ जिलों में, आज ये राजकोट मेरा पैंसठवां दिन है। मंडे टू फ्राइडे मैं सुप्रीम कोर्ट रहता हूँ, सैटरडे संडे आप लोगों के बीच में रहता हूँ। आज यहाँ हूँ, कल सोमनाथ। कोशिश यही है कि जब तक मैं मेरा सौ का आंकड़ा पूरा हो तब तक कॉमन सिविल कोड आ जाए।